Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ अपना Vegetable Garden शेयर करने वाली हूँ कि मेरे जो Vegetable Garden है वो क्या क्या changes किए हैं उसके अंदर, वो कैसा लग रहा है अभी और गर्मियों के लिए मैंने कैसे तैयार किया है। ये आप देख सकते हैं चिली प्लांट और बहुत सारी जो चिली है वो इसमें लगी हुई है और बहुत सारी मैंने हार्वेस्ट कर ली और ये बहुत ज़्यादा तीखी है, बहुत ज़्यादा तीखी मिर्ची है या फिर कह सकते हैं कि बहुत स्पाइसी है। और ये जो प्लांट है ये मिर्ची का प्लांट है और बहुत अच्छा सा ग्रो हो चुका है और बहुत अच्छी मिर्चियाँ भी इसमें लगी हुई है। तो शिमला मिर्ची भी अभी बहुत अच्छी ग्रो हो चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारे changes किए हैं अपने गार्डन में। और ये पहले तो पुराने प्लांट्स बता रही हूँ आपको, ये सरसों और लेट्यूस लगा हुआ है। और ये देखिए, ये मैंने यहाँ पे जो पॉली बैग्स रखे हैं, इन पॉली बैग्स में मैंने वही सॉइल मिक्स जो आपके साथ शेयर की थी मैंने, वो रिन्यू करके सॉइल मिक्स को, पुरानी सॉइल मिक्स को रिन्यू करके और उनमें भिंडी के जो सीड्स हैं वो अभी मैंने उगाए हैं। और इन ग्रो बैग्स में मैंने कुछ बेल वाले पौधे लगाए हैं और इन इन ग्रो बैग्स में भी मैंने भिंडियाँ ही लगाई है और लेडी फिंगर, और लेडी फिंगर जो है वो इन उनके लिए इतना जो ग्रो बैग है वो काफ़ी है और इतना सॉइल मिक्स उनके लिए काफ़ी होता है। और ये पुराने जो प्लांट्स हैं वो सब्जियों के वो रखे हुए हैं जो कि अभी ग्रो हो रहे हैं, तो मैंने इन्हें हटाया नहीं है। जब ये ग्रो हो जाएंगे और हार्वेस्टिंग हो जाएगी उसके बाद मैं इन्हें इस मिट्टी को भी रिन्यू करके और इनमें भी नए प्लांट शिफ्ट करूँगी। तो ये सारे अभी टोमेटोज़ वगैरह लगे हुए हैं और ब्रिंजल वगैरह। और यहाँ पे कुछ अनियन और कुछ गेहूँ भी मैंने डाल दिए थे क्योंकि हमारे इधर बसंत पंचमी पे गेहूँ और सरसों और ये सब पूजा में यूज़ होते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे भी इनके सीड्स डाल दिए हैं। और ये टोमेटो लग रहे हैं और ये ब्रिंजल आप देख सकते हैं, बहुत सारे ब्रिंजल भी लगे हुए हैं। और बस आज आपके साथ यही शेयर कर रही हूँ, पूरा वेजिटेबल जो गार्डन है उसी को आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि वेजिटेबल्स जो है वो कौन-कौन सी लगी हुई है। तो ये मैंने एक ही ग्रो बैग में कम से कम नौ प्लांट इसमें लगा रखे हैं, छोटे बड़े सारे। और ये सारे लॉन्ग ब्रिंजल ही हैं, लेकिन फिर भी एक जगह इसमें एक जो ब्रांच है उसमें गोल ब्रिंजल भी आ रहे हैं, बहुत ही अजूबे की बात है। और मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है, फ्लावर गार्डन में भी पिटूनिया में दो कलर आ गए और यहाँ पे ब्रिंजल में भी लॉन्ग ब्रिंजल के प्लांट में गोल ब्रिंजल आ गए हैं। तो अजूबे होते रहते हैं मेरे गार्डन में। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी बहुत सारी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग हो रही है इसमें। और ये जो ब्रिंजल है इसकी मैंने बहुत हार्वेस्टिंग की है।
और ये एक बार अगर आप अपने गार्डन में ब्रिंजल का प्लांट लगा देते हैं, बैंगन का प्लांट तो ये बहुत तीन चार साल तक आराम से चल जाएगा। बस आपको इसकी थोड़ी सी केयर करनी होगी समय समय पर। तो मौसम के अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा। अब जैसे गर्मियाँ हैं तो बैंगन के पौधे को बहुत अच्छी धूप चाहिए होती है, तभी उसमें फ्रूटिंग होती है और बहुत अच्छा खाद चाहिए होता है। तो वो चीज़ आप इसे भरपूर दें धूप और खाद और पानी तो फिर बहुत अच्छे फ्रूटिंग होती है। और ये मेरे टोमेटो प्लांट में पता नहीं कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो अभी मिली बग्स की तो ये भी मुझे नीम ऑयल छिड़कना है इस पर भी। और अभी इसमें बहुत सारी फ्लावरिंग भी हो रही है और ये जो पोटैटो के प्लांट है पूरे झुक गए हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे ग्रो हो गए हैं और ये देखिए झुक गए हैं पूरे। और पूरे ग्रो बैग से बाहर निकल गए हैं तो पूरा झाड़ी नुमा हो गया है ये पूरा। और ये आप देख सकते हैं लेमन या नींबू जो है अभी फ्लावरिंग कर रहा है। अब नींबू का भी ग्रोथ जो है वो अच्छा बढ़ेगा अच्छा होगा। और ये आप देख सकते हैं अभी इसमें नई नई पत्तियाँ आ रही है तो नींबू के अगर प्लांट्स हैं तो उसमें अभी ग्रोथ का टाइम है, अब ये बढ़ जाएँगे। ये चाइना ऑरेंज या फिर कह सकते हैं कि ऑर्नामेंटल ऑरेंज जो है आपके साथ शेयर की थी मैंने रिपोर्टिंग, वो भी देखिए थोड़ी नई पत्तियाँ इसमें भी आ गई है रिपोर्टिंग के बाद में। और ये है पुदीने का प्लांट, इससे भी मुझे रिपॉट करना है क्योंकि इसके लिए ये जो बॉन्जाई पॉट है ये बहुत छोटा पड़ रहा है इसके लिए। तो पुदीने को भी अब गर्मी में बहुत ज़रूरत पड़ेगी धनिया और पुदीना की, तो मैं इसे भी रीपॉट करूँगी और नए बड़े पॉट में लूँगी ताकि ये बहुत अच्छे से ग्रो हो सके और छाया में रखना पड़ेगा उसे। और ये आप देख सकते हैं लेट्यूस के फ्लावर्स और लेट्यूस में सीड पॉट्स बन रहे हैं और फ्लावरिंग हो रही है और अब इनमें सीड्स बनने वाले हैं, तो बस इन, इन्हीं सीड्स को कलेक्ट करूँगी मैं और ताकि मैं और लेट्यूस जो है वो नेक्स्ट टाइम और अच्छे से ग्रो कर पाऊँ। मैंने बहुत सारी हार्वेस्टिंग की है इस लेट्यूस से और बहुत अच्छा होता है, हेल्दी होता है लेट्यूस प्लांट, तो आप भी अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं ये। और ये देखिए सरसों सरसों जो है वो भी मैंने अपने गार्डन में लगा रखी है और ये देखिए फ्लावरिंग भी हो रही है और इसमें फ्रूटिंग भी हो रही है। तो लेट्यूस जो है वो मेरे पास दो कलर में है, ये ग्रीन कलर है इधर वाला और इसकी जो पत्तियाँ हैं ये आप बर्गर वगैरह में रख के खा सकते हैं। उसके अलावा भी आप सैलड में यूज़ कर सकते हैं इसे, जैसे आप कैरेट वगैरह खाते हैं, चुकंदर वगैरह, वैसे ही इसे भी खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा होता है हेल्थ के लिए। और ये जो लेट्यूस है इसमें भी बहुत आयरन वगैरह होता है, बहुत मिनरल्स होते हैं, तो ये भी हम खाने में यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी देखिए सीड पॉट सब बनने लग गए हैं। तो इसमें से जो सीड्स निकलेंगे वो हम नेक्स्ट के, नेक्स्ट टाइम के लिए ग्रो कर लेंगे, सेव कर लेंगे, ताकि नेक्स्ट टाइम इसी से ग्रो करें। और ये शिमला मिर्ची है, अभी इसमें छोटी छोटी शिमला मिर्ची जो है वो ग्रो हो रही हैं और कुछ फ्लावरिंग भी हो रही है इसमें। तो फ्लावरिंग के टाइम पे बस ये ध्यान रखना है फ्रूटिंग और फ्लावरिंग के टाइम पे कि पानी देना है, लेकिन कम कम देना है। कम पानी देते हैं तो फ्रूटिंग थोड़ी अच्छी होती है और फ्रूटिंग के टाइम पे, फ्लावरिंग के टाइम पे अगर पानी बहुत ज़्यादा दिया जाता है तो ड्रेनेज सही नहीं होता है, तो वो फ्रूटिंग फ्लावरिंग जो है वो झड़ जाते हैं, गिर जाते हैं, फ्लावर ड्रॉप और फ्रूटिंग ड्रॉप की प्रॉब्लम हो जाती है। और ये है बैंगन, लॉन्ग ब्रिंजल जो है ये मैंने देखिए एक डिब्बे में इसमें लगा रखा है, जो घर में पुराने जो डिब्बे होते हैं वो मैंने Vegetable Garden में यूज़ कर रखे हैं। और ये गोल वाला ब्रिंजल है और इसमें भी अभी देखिए बैंगन बन रहे हैं और बहुत हार्वेस्टिंग करने के बाद अभी इनमें और भी बन रहे हैं। अब जो धूप आती है, धूप से इनमें जो है फ्रूटिंग अच्छी होती है बैंगन में। और ये देखिए पुराने टोमेटो के प्लांट हैं और पुराने जो टोमेटो हैं बहुत हार्वेस्टिंग कर ली है और उनसे, और अब ये जो है ये फाइनल टोमेटो इसमें लग रहे हैं। और प्लांट भी देखिए आप, पत्तियां जो है वो थोड़ी पीली पड़ने लगी हैं कुछ टोमेटो की। ये जो प्लांट है ये तो न्यू प्लांट है, तो इसमें अभी इतनी जो है फ्रूटिंग नहीं हुई है, अभी थोड़ी-थोड़ी हो रही है। तो जो बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग हो जाएगी और प्लांट जो है वो पत्तियां पीली पड़ने लग जाए तब हम इसे हटा सकते हैं और नए प्लांट्स लगा सकते हैं। मैंने टोमेटो की कुछ सैम्पलिंग भी करके रखी है, कुछ ग्रो किए हैं टोमेटो, तो वो मैं इनकी जगह शिफ्ट करूँगी और नए प्लांट्स लगाऊँगी। और ये आप देख सकते हैं चेरी टोमेटो, चेरी टोमेटो भी आ, मेरे गार्डन में बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग कर चुके हैं। और ये आप देखिए कितने अच्छे से रेड हो रहे हैं ये टोमेटो। और कुछ टोमेटो तो मैंने प्लांट हटा भी दिए हैं हार्वेस्टिंग करके, क्योंकि उनके जो प्लांट्स थे वो बहुत पुराने हो गए थे, तो समय समय पर हमें इन्हें हटाना भी पड़ता है। ये ब्रोकली है, रेड कैबेज और ब्रोकली जो है वो भी अभी ग्रो हो रही है। और रेड कैबेज जो है वो भी ग्रो होने में थोड़ा टाइम लेती है, क्योंकि हमारे यहाँ के एनवायरनमेंट में, राजस्थान के एनवायरनमेंट में इसे लाल पत्ता गोभी को बनने में थोड़ा टाइम लगता है। और ब्रोकली भी देखिए थोड़ा टाइम ले ही रही है। तो ये आप देख सकते हैं इसमें अभी पत्ता गोभी बन रही है, ये लाल पत्ता गोभी है, रेड कैबेज है। और ये मैंने अपने गार्डन में तीन लगा रखी है। वैसे मैंने पहले बहुत सारी लगाई थी बट वो पूरी जन ग्रो नहीं हुई। तो अब ये आप देख सकते हैं सरसों के जो प्लांट है ये भी लगे हुए हैं।
तो हम जो सीड्स लगाते हैं उसमें से सारे प्लांट्स अच्छे जर्मिनेट हो जाएँ और सारे अच्छे ग्रो हो जाएँ, वो ज़रूरी नहीं है। कुछ जो होते हैं सीड्स जो होते हैं वो सही नहीं होते तो वो ग्रो भी नहीं होते। तो जो सीड्स हैं वो अच्छे लेने चाहिए ताकि वो बहुत अच्छी ग्रो हो। और ये आप देख सकते हैं पत्ता गोभी, बहुत सारी हार्वेस्टिंग पत्ता गोभी की मैं कर चुकी हूँ। और फूल गोभी और पत्ता गोभी जो है वो बहुत हार्वेस्टिंग करने के बाद मैंने उन्हें हटा भी दिया है। बहुत ज़्यादा ही हार्वेस्ट कर लिए हैं ये। और ये अब लास्ट जो पत्ता गोभी ये चल रही है, जब ये हार्वेस्ट हो जाएगी तो ये ग्रो बैग खाली हो जाएगा तो मैं इसे, इसमें गर्मी की कोई सब्ज़ी लगाऊँगी। और ये ब्रोकली है, ब्रोकली में अभी फ्लावरिंग नहीं हुई है तो मैं वेट कर रही हूँ कि ब्रोकली जो है वो बहुत अच्छी ग्रो होके फ्लावरिंग कर दे और मैं इसे हार्वेस्ट कर लूँ। और ये आप देख सकते हैं, ये भी यहाँ पे भी पत्ता गोभी लगी हुई है। तो ये सारे ग्रो बैग्स में मैंने लगा रखी है। अगर आप भी ऐसा कोई Vegetable Garden बना रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगी मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कि आप इस तरीके के बड़े ग्रो ग्रो बैग लीजिए, बारह बाई बारह के या फिर बारह इंच के, तो वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। इनकी जो लेंथ होती है, हाइट होती है, वो काफ़ी अच्छी होती है। थोड़ा ग्रो बैग डीप होता है तो आप कुछ भी लगाएँगे तो वो ग्रो होगा। अगर आप छोटे बैग्स में लगाते हैं तो वो उतना ग्रो नहीं हो पाता, जितनी हम साइज़ चाहते हैं सब्ज़ी की वो साइज़ नहीं आ पाती। इसलिए थोड़े से बड़े पॉट में लगाएँ या फिर बड़े ग्रो बैग में लगाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। अगर चावल का बोरे भी में भी लगा रहे हैं तो वो थोड़ा साइज़ जो है उसकी अच्छी हो, वो देख लें। वैसे तो उसकी साइज़ अच्छी ही आती है, लेकिन अगर ग्रो बैग है तो वो बड़े लें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम छोटे छोटे पॉट्स में भी लगाए थे तो वो उतनी साइज़ नहीं आई सब्ज़ी की। तो ये चीज़ का आप भी ध्यान रखिएगा। ये स्ट्रॉबेरी आप देख सकते हैं बहुत सारी लगी हुई है। जब भी मैं गार्डन में आती हूँ और स्ट्रॉबेरी बहुत सारी लगी हुई होती है कुछ ना कुछ तो तो मैं हार्वेस्ट कर ही लेती हूँ। और अभी तक बहुत सारी स्ट्रॉबेरी हार्वेस्ट कर चुकी हूँ मैं। और ये आप देख सकते हैं अभी स्ट्रॉबेरी ये लगी हुई है, ये पकने में टाइम लेगी तो देखते हैं कहीं पकी हुई हो तो हम हार्वेस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए स्ट्रॉबेरी पकी हुई है। तो अभी इसे और भी छोड़ सकते हैं वैसे बड़ा होने के लिए, बट कोई भरोसा नहीं है, जो आ जाएगा वही खा जाएगा। तो मैं टेरेस गार्डन पे पहले आई हूँ तो मैं पहले आओ पहले पाओ के आधार पर मैं खा लेती हूँ इसे। तो आप भी खाइए स्ट्रॉबेरी, छोटी है लेकिन मैं खा जाऊँगी। अगर मैं बड़ा होने के लिए इसे रख दूँगी तो कोई भी खा जाएगा इसे, इसलिए मैं इसे अकेला नहीं छोड़ सकती। तो <laughs> आज की अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो Vegetable Garden पर तो ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा। Thank you so much. मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.